How to use these special tools of Rough Animator. Well, this is what we are going to talk about. So hello animators, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप rough animator के इन स्पेशल टूल्स जैसे कि make cycle, edit multiple and camera option को कैसे यूज करना है। So without wasting time let's start the tutorial. And हाँ, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Let's start with the first option जो कि है मेक Cycle. तो इस टूल को यूज करके आप सिंगल सीन को रिपीट कर सकते हो, यानी साइकिल कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, ये मैंने एक छोटा सा एनिमेशन बनाया है आप लोगों को समझाने के लिए। तो आप लोग देख सकते हो कि बस ये कार स्टार्टिंग से एंड तक सिर्फ सामने की तरफ मूव कर रहा है। एंड मेरे एनिमेशन प्रोजेक्ट का जो एफ पी एस है वो मैंने टेन एफ पी एस रखा है, यानी टेन फ्रेम्स प्ले होंगे एक सेकेंड्स में। एंड मैंने यहाँ पर सिर्फ टेन फ्रेम्स ही बनाया है, तो यानी मेरे इस एनिमेशन का टोटल ड्यूरेशन है वन सेकेंड्स। तो अगर हमें एनिमेशन के ड्यूरेशन को और बढ़ाना है या इन टेन फ्रेम्स को बार-बार रिपीट करना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले लास्ट फ्रेम पर आ जाना है एंड फिर एक न्यू फ्रेम बनाना है एंड फिर आपको मेक Cycle पर क्लिक करना है। एंड अब कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर रिपीट प्रीवियस का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर क्लिक करके आप फ्रेम्स को सिलेक्ट कर सकते हो जिन्हें आपको रिपीट करना है। तो सिलेक्ट करने के बाद ये जो टाइमलाइन है इसे आपको ड्रैग करना है। एंड अब जितने भी फ्रेम्स हैं वो रिपीट हो चुके हैं एंड इसका ड्यूरेशन आपको अपने अकॉर्डिंग रखना है। आप इसे जितना ज़्यादा ड्रैग करोगे ये उतने टाइम तक साइकिल होगा। एंड now अब मैं आपको इसे प्ले करके दिखा देता हूँ। तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है एंड यहाँ पर आपको फॉरवर्ड लिखा होगा, तो उस पर क्लिक करोगे तो बैक फॉरवर्ड दिखेगा। तो जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके फ्रेम्स पहले आगे मूव करेंगे एंड then back move करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर क्लिक करके आप साइकिल को ड्राइंग में भी कन्वर्ट कर सकते हो। सो ये था मेक Cycle का full tutorial. And now let's move on next tool जो कि है edit multiple. तो इसे यूज करने के लिए सबसे पहले आपको एनिमेशन लेयर को डुप्लीकेट कर लेना है एंड then edit multiple पर क्लिक करना है एंड फिर इसे आपको पूरे फ्रेम में ऐसे ड्रैग करके सिलेक्ट कर लेना है। एंड then आपने जितना ड्राइंग इन सभी सिलेक्टेड फ्रेम्स में बनाया है वो सब आपको एक ही फ्रेम पर दिखने लगेंगे। एंड फिर आपको इन सभी को सिलेक्ट कर लेना है सिलेक्शन टूल के हेल्प से एंड then अपने अकॉर्डिंग मूव करना है जहाँ भी आप इन्हें रखना चाहते हो। Then जब आप उसे प्ले करोगे तो आप लोग देख सकते हो कि एक ही एनिमेशन अब दो जगह प्ले हो रहा है। एंड यस, इसके हेल्प से आप लोग एक ही एनिमेशन को दोबारा कॉपी कर सकते हो। एंड ऐसे ही आप जितने चाहें उतनों को मल्टीपल टाइम्स एडिट कर सकते हो।
एंड आप एक ही बार में सभी फ्रेम्स को कलर कर सकते हो by selecting fill inside option here. And now let's move on our last and insane tool जो कि है Camera Tool. आपने थ्री डी एनिमेशन में कैमरा के ऑप्शन को देखा या सुना ज़रूर होगा, तो सेम उसी तरीके से ये भी Camera Tool है, बट ये टू डी एनिमेशन के लिए है। एंड इसमें आप की फ्रेमिंग के हेल्प से कुछ सिनेमैटिक टाइप के एनिमेशन क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको एक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ये रहा मेरा एक वही पुराना नॉर्मल एनिमेशन जो कि कुछ खास नहीं लग रहा है। And now let's add some twist in this scene. तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है Camera Tool के ऑप्शन पर, देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। एंड आप जब एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस को मूव करोगे या जूम करोगे तो आप लोग नोटिस करोगे कि यहाँ पर कैमरा के फ्रेम जैसा ऐड हो चुका है। एंड यहाँ पर आपको ऐड की का ऑप्शन दिखेगा। तो सबसे पहले आपको जिधर भी ट्विस्ट ऐड करना है उस फ्रेम पर आपको चले जाना है एंड देन ऐड की पर क्लिक कर देना है। एंड नाउ जिधर ट्विस्ट को ख़त्म करना है वहाँ पर जाके आपको camera movement को कुछ ऐसा सेट करना है अपने अकॉर्डिंग। बाय द वे ये ट्विस्ट वो ट्विस्ट नहीं है जो कि आप समझ रहे हो। एंड नाउ जब आप प्ले करोगे तो बूम, यहाँ पर आप डिफरेंस को देख सकते हो कि अब कैमरा जो है वो कार को ट्रैक कर रहा है। एंड आप ऐसे ही कई सिनेमैटिक एनिमेशंस बना सकते हो अपने अकॉर्डिंग एंड अपने इमेजिनेशंस के अकॉर्डिंग। I know अगर आप Camera Tool के बारे में पहली बार सुन रहे हो या देख रहे हो तो ये आपके लिए थोड़ा सा टफ हो सकता है, बट ट्रस्ट मी गाइस, अगर आप लोग एक बार इसके मैकेनिज्म को समझ गए तो you can do anything. Well, this is the tutorial of these best tools in Rough Animator and I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। So see you guys in next video and, uh, don't forget to do like and subscribe and, uh, you can share this if you want. Goodbye.